मेरे लिए आजार औरतें एक एक पड़ों को सहेजने वाली बहुत कम में खुश रहने वाली बुजर्गों को प्रेम देने वाली घर के पुराने बसे जैसी जहां पुरकों की एहसास को भी अपने साथ लेकर चलती है ऐसी होती है आजार होता है ये दिन हमें याद दिलाता है कि घर की दहलीज लांकर जो महिलाएं आज हर छेत्र में अपना पर्चम लहरा रही हैं वो इसी तरह के किसी दिन और हमारी उन पूर्वज महिलाओं के साहस की बदौलत ही संभव हो पाया इस खुबसूरत दिन में चिंतन, मनन और मन्थन करने के लिए उत्राखन मुक्त विस्विद्याले का पूरा परिवार मौजूद रहा कारिकरम की शुरुबात विस्विद्याले की परिक्षा नियंत्रक डॉक्टर डीडी पंतने की आपने अगर फर्वरी की महने में वही सुना होगा तो हमारी सरकार ने पूरा एक आर्मी की पूरी बटालियन के कमंडन्ट जो हम बोलते हैं पूरी महिलाओं की दक्सता को आगने के बाद पूरे उनको उसका रोल दिया है कि वो किसी भी रूप में लीडर्शिप में कम नहीं है दोस्तों इस बात को आज हरकोई महसूस कर रहा है कि महिलाओं देश के आर्थिक समाजिक और राजनितिक विकास में एक महतपून भूमी का निभा रही है महिलाओं में शक्ति होती है, महिलाओं अपने आप में बहुत शक्तिशाली होती है लेकिन महिलाओं को अपनी ताकत का ऐसास है नहीं होता है उनको ताकत ऐसास दिलाने के लिए भी किसी और का सहारा चाहिए गोता है मैं यह कहती हूँ कि आप खुद ही शक्ति शाली है, आप अपने अंदर की शक्ति को पहचाने, आप अपने अंदर की शक्ति है, ताकत है, उसको आप जब तक आप नहीं पहचानोगे, तब तक दूसरा नहीं पहचाने, चोटी सी बात कहना चाहती हूँ कि जसे मैं वच्चे क तो कभी हम अपने लड़कों को यह ना बोले कि कैसे रो रहे हो लड़की नी हो यह कैसे शर्मा रहे हो लड़की जैसे लड़कों के परोड़कों के शुरू से ही ऐसी करनी चाहिए की कलकों उसको लई ना की जो लड़की है यह मुझसे अलग है इसलिए उनके प्रती बरसों से बने हुए नजरिये में आज वाकई बदलाव की जरुरत है इस मौकी पर विश्विद्याले की इंगलिस डिपार्टमेंट में एसिस्टेंट प्रॉफिसर डॉक्टर नागेंद्र ने विरेन डंग्वाल की एक खुबसूरत कविता के साथ नारिवदी संघर्सों की पूरी दास्तान को बहुत संजीदा रूप में बया किया रक्त से भरा तसला है रिस्ता हुआ घर के कोने अंतरों में हमें सूजे हुए पपोटे प्यार किये जाने के अभिलाशा सब्ची काटते हुए भी पार्क में अपने बच्चों पर निगाह रखती हुई प्रेतात्माई हम नीद में भी दर्वाजे पर लगा हुआ कान है दर्वाजा खोनते ही अपने उड़े उड़े बालों और फी की शकल पर पैदा होने वाले बेधक अपमान है हमें इच्छा म्रग वन्चित स्वपनों की चारागा में तो चौकडियां मार लेने दो हमें कमबखतो इस मौके पर विस्विद्याले के कई करमचारियों ने अपनी बात रखी हमसी ली समय इतना सपोर्ट मिला है कि अम यह अपर खड़े हैं बोलने के काभिल है तो obviously हमारे घरबारों ने हमें पुश किया है, हमारे घर से हमको इतना support मिला है कि हम यहापे खड़े हो की बोल रहे हैं, हम इतना पढ़े लिखे हैं, हमें एक दूसरे को समझाने के लिए नहीं बताना है कि अंतराश्य महिला दिवस, हम क्या contribute करें, आप सब समाज की बात करें मैं सब सोसाइटी की बात करें, मैं आपका contribution कूछना चाहते हैं, आप यहाँ खड़े होंके, आप सब को बोल रहे हैं, आप बोलिए, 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 अटलीस आईए ना, दो श्रब तो बोलने हैं, आप विशी कर दीजे, इतना तो रखिये कम से कम कि इतना, हम किसी से भी किसी ने बोला, शायद हम एमोशनली या दूसरों पर फीमेल मेल के ओपर डिपेंडेंट हैं, हम सिफ एमोशनली शायद, उस लमें जब हम ब्रेकडाउन होते हैं, तब हमें लगता है कि हमें कोई सपोर्ट करें, कोई संभालें, वो एक्वली मेल के साथ भी होता है विस्विद्याले द्वारा गोद लिए गए गाओं में स्त्रियों के लिए कुछ बेहतर की जाने पर भी विचार हुआ विस्विद्याले की महिला कर्मियों ने कहा कि उत्राखन के एक मात्र मुक्त विस्विद्याले में स्त्री अध्ययन विभाग का एक डिप्लोमा कोर्स रखे जाने की मांग लगातार तीन साल से की जा रही है जिस पर विस्विद्याले के कुलपती ने बहुत सकारात्मक रुख अपनाते हुए इस कोर्स के संचालन की हामी भरी और इसकी जिम्मिदारी शिक्षा विभाग में एसिस्टेंट प्रोफिसर डॉक्टर मम्ता और मनुविज्यान विभाग की डॉक्टर सीता को दी इस अउसर पर विस्विद्याले की महिला कर्मियों ने विस्विद्याले में बच्चों की देख भाल के लिए एक क्रेस्ट खोलने एक शिशुग्रह खोलने की मांग भी की जिस पर कुलपती ने विचार करने को कहा इस आउसर पर दोस्तों विश्विद्याले की छेत्री निदेशक रेखा ने महिला हिंसा कमीटी की रास्टी संगोस्टी से लौट कर अपने अनुभव भी साजा किये अपनी पुरानी परंपरा को निभाते हुए विश्विद्याले ने इस बार भी दो महिला कर्मी दीपा फुलारा और कमला राठोर को इनकी विशेज कामों के लिए सम्मानित किया गोस्टी का संचालन हिंदी विभाग में एसिस्टेंट प्रोफिसर डॉक्टर राजेन केरा ने किया गोस्टी में विनोध बिर्खानी, भासकर कुमार, मिनाक्षी, प्रभाध होंडियाल, प्रुचियारिया, जितेन पांडे समेथ पूरा विश्विद्याले स्टाफ मजूद रहा